Hi everyone, welcome back to another video. कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आपके परिवार में भी सब कोई अच्छा होगा। दोस्तों मेरा नाम है कैश, आप देख रहे हो theengineerguy YouTube चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को मैं समझाने वाला हूं कैसे और क्या एक ईजीएस्ट तरीका है एक स्टूडेंट कैसे बहुत ही आसानी से पैसे कमा सकता है, जैसे मैं कमाता हूं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ाई के साथ-साथ पैसे कमा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि उन्होंने पढ़ाई को छोड़ दिया है या फिर पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो पढ़ाई भी साथ-साथ कर रहे हैं और पैसे भी बहुत ही आसानी से कमा रहे हैं। अभी जो समय चल रहा है इस समय तो पैसे कमाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पैसा रहेगा तभी आप कुछ चीज़ एसेस कर पाओगे। लॉकडाउन वगैरह में देख सकते हो मोस्टली जो फैमिली के मेंबर्स थे, जो अर्निंग मेंबर्स थे, वो उतना पैसा नहीं कमा पा रहे हैं जितना पहले कमाते थे। तो अगर आप एज ए स्टूडेंट थोड़ी बहुत आपकी अर्निंग होने लगेगी तो शायद आप अपनी फैमिली की भी हेल्प कर लोगे। यार मैं ऐसे बोल रहा हूँ फैमिली की हेल्प करना, क्योंकि इस वीडियो में जो तरीका मैं आप लोग को बता रहा हूँ उससे आप बहुत ही ज़्यादा पैसा कमाओगे अगर आप थोड़ा मेहनत करते हो तो। तो यार इस वीडियो को दो पार्ट में मैंने डिवाइड किया है। एक पार्ट में मैं बात करूंगा कि क्या तरीका है, कैसे आप पैसे कमा सकते हो, और जो सेकंड तरीका है वो ये है कि मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा, मैं आपको जो भी स्टूडेंट्स पैसे कमा रहे हैं। तो यार टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको जो तरीका है उसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन दे दूं, थोड़ा सा मैं आपको समझा दूं ताकि आपको चीज़ें और बेहतर समझ में आ सकें। यार सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि यूट्यूब चैनल क्रिएट करना तो उसमें आप ये मोटो नहीं रखना कि आपको पैसे ही कमाने हैं, सिर्फ पैसे ही कमाने हैं। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ आप लोग को, पैसे भी इम्पॉर्टेंट होते हैं। एक मोटो आपका होना चाहिए, एक गोल होना चाहिए कि आपको पैसे भी कमाने हैं, थोड़ा सा मोटिवेशन उधर से भी होना चाहिए। प्लस आपका जो इंटरनल डिज़ायर है कि आप कुछ स्किल्स शोकेस करना चाहते हो, कुछ लोगों को दिखाना चाहते हो, वो तो अलग बात हो गई, वो भी आपके अंदर होना चाहिए। मैं आपको ऐसा नहीं कहने वाला हूँ कि आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करो, आप यूट्यूब चैनल पे छः महीने तक मेहनत करो, चैनल मोनेटाइज हो जाए तो आपको पैसे मिलेंगे, चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ तो बहुत सारे लोग गिव अप कर देते हैं। यूट्यूब के बारे में हम बात नहीं करने वाले हैं। यूट्यूब भी एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, यूट्यूब पे भी आप पैसे कमा सकते हो। यूट्यूब पे बहुत सारे लोग अपना स्किल शोकेस करते हैं, ब्रांड क्रिएट करते हैं, पैसे कमाते हैं। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं ब्लॉगिंग की। ब्लॉगिंग एक ऐसा तरीका है, ब्लॉगिंग एक ऐसी टेक्नोलॉजी आप बोल सकते हो जिससे आप बहुत ही आसानी से अपने स्किल्स को भी इम्प्रूव कर सकते हो और बहुत ही अच्छा पैसा कमा सकते हो। अब जिन लोगों को नहीं पता है कि ब्लॉगिंग क्या होता है उनके लिए बता दूं, सिंपल एक वेबसाइट होती है जिस पे आप आर्टिकल्स लिखते हो। आर्टिकल्स किसी भी टॉपिक पे आप लिख सकते हो, लेकिन आप एक नीच डिसाइड करो, जैसे कि आपको न्यूज़ पे आर्टिकल लिखना है या फिर आपको किसी टेक्नोलॉजी पे आर्टिकल लिखना है, आपको डेटा साइंस, मशीन लर्निंग, आप जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस पढ़ रहे हो उन पे आर्टिकल लिखना है, जो आप पढ़ाई कर रहे हो उस पर लिखना है। कुछ भी नीच हो सकता है क्योंकि रीडर्स बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ही वैरायटी है, आप किसी भी स्किल्स पे आप आर्टिकल्स लिख सकते हो।
आर्टिकल लिखने के लिए आपको एक वेबसाइट क्रिएट करना होगा, इसमें आपको एक भी रुपया नहीं लगेगा, जीरो रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट है, एक भी रुपया। बहुत सारे लोग कहते हैं डोमेन नेम खरीदो, होस्टिंग खरीदो, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। मैं विथ प्रूफ गारंटी के साथ आपको दिखाऊंगा। जीरो रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट है और जितना भी आप प्रॉफिट कमा लो, जितना भी पैसे कमा लो, वो आप पे डिपेंड करता है। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यही था कि बहुत सारे स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि यार इन्वेस्टमेंट करना होगा, मैं पैसे कहाँ से इन्वेस्ट करूँगा, तो ये तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। दूसरा क्या करना है आपको, सिंपली ब्लॉगर आपको पता होगा, गूगल की तरफ से एक ब्लॉगर आता है, वहाँ पे आपको एक ब्लॉगिंग वेबसाइट क्रिएट करनी है। सिंपल आपको एक ब्लॉगिंग वेबसाइट का यूज़र नेम, जो वेबसाइट का नाम होता है, जैसे मैं अगर अपना क्रिएट करूँ तो theengineerguy dot blog blogspot dot com ऐसा करके क्रिएट हो जाएगा और उसके बाद मैं उस पर आर्टिकल्स लिख सकता हूँ। अब सेकंड क्वेश्चन आता है, क्या मैं अगर डोमेन नेम नहीं लूँ या फिर मैं होस्टिंग नहीं लूँ तो मेरा जो ब्लॉगिंग वेबसाइट है वो मोनेटाइज होगा, उस पर गूगल की तरफ से एड्स वगैरह शो होंगे? यस डेफिनेटली। तो यार गूगल ने खुद बोल रखा है कि आपके पास अगर कस्टम डोमेन नेम नहीं होता है तो भी आपके जो चैनल्स हैं या फिर जो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म्स हैं वो मोनेटाइज हो सकते हैं। मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा, जीरो इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट आप पे डिपेंड करता है। तो ये मैं आपको बता दिया। अब मैं आपको प्रूफ दिखा रहा हूँ कि कैसे स्टूडेंट्स बहुत ही कम मेहनत पे, मतलब मेहनत भी आपको नहीं करना है, आ, कैसे पैसे कमा रहे हैं। तो दोस्तों अब मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ कैसे आप पैसे कमा सकते हो और मैं आपको प्रूफ दिखाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले एक प्लेटफॉर्म यहाँ पे देख सकते हो, एक स्टूडेंट है जिसने एक सिंपल सा ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म बनाया है, जिस पे आप देख सकते हो इसने कस्टम डोमेन नेम भी नहीं खरीदा है, education Dadu dot blogspot dot com. यहाँ पे कोई भी कस्टम डोमेन नेम नहीं है। और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे गूगल की तरफ से एडसेंस भी अप्रूव हो गया है और यहाँ पे आपको ऐड भी शो हो रहे हैं। और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंगेजमेंट है और आप देख सकते हो बहुत ही सिंपल सी वेबसाइट्स है जिस पे इन्होंने कोर्स जो होते हैं आई I T J E advance वगैरह के, उनके बस इसने लिंक्स वगैरह शेयर किया है और कुछ नहीं है इस प्लेटफॉर्म पे, बस लिंक्स वगैरह। और यहाँ पे देख सकते हो केवल लिंक्स वगैरह हैं कोर्सेज के, कोई भी आर्टिकल नहीं है, कुछ भी नहीं है। और ऐड वगैरह तो भर भर के शो होते हैं इस प्लेटफॉर्म पे। तो समझ सकते हो कितना पैसा ये स्टूडेंट कमा रहा है। मतलब कुछ मेहनत ज़्यादा नहीं है, बस आपको आर्टिकल्स लिखने हैं, आर्टिकल्स में जो कोर्सेज हैं उनके लिंक्स इसने प्रोवाइड किया है। और सिंपल सा इसने तो कस्टम डोमेन नेम भी नहीं खरीदा है, सिंपल वही जो, जो ब्लॉगर की तरफ से प्रोवाइड होता है, गूगल के ब्लॉगर की तरफ से। मैं अभी आपको बता दूंगा कैसे आपको अपनी ब्लॉगिंग वेबसाइट बनानी है। तो सिंपल ये देख सकते हो बहुत ही आसानी से इन्होंने क्रिएट कर लिया है। अब आप मेरे से पूछोगे कि कितना टाइम लगता है अपने वेबसाइट को मोनेटाइज कराने में या फिर गूगल एडसेंस को अप्रूव कराने में, तो मेरे को तो एक महीने से कम लगा। मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये जो एक प्लेटफॉर्म है मेरे दोस्त का है, जो मतलब मैं उसे फाइनेंस करता हूँ, मैं उसे बोलता हूँ ऐसे करने के लिए क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं मिलता है।
तो मैंने उसको बोल रखा है इस वेबसाइट को ऑपरेट करने के लिए और जो भी फंडिंग वगैरह है मैंने कर रखी है। मैंने कस्टम डोमेन नेम वगैरह भी खरीद रखी है, होस्टिंग भी खरीद रखी है, सब कुछ खरीद रखी है। यहाँ पे भी देख सकते हो, यहाँ पे गूगल के ऐड शो हो रहे हैं, यहाँ पे ऊपर और नीचे देख सकते हो फुटर में भी शो हो रहे हैं। और अगर आप यहाँ पे कोई भी आर्टिकल वगैरह ओपन करते हो तो भी उसमें ऐड वगैरह शो होंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे एड शो हो रहा है और यहाँ पे एड शो हो रहा है, तो ये इस वेबसाइट, ये मोनेटाइज है वेबसाइट गूगल की तरफ से। अब मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ये जो वेबसाइट है इसको मैंने कितने दिन में मोनेटाइज कराया और ये वेबसाइट कितनी पुरानी है। तो इस वेबसाइट का मैं लिंक कॉपी कर ले रहा हूँ और ये एक वेबसाइट है जिससे कि आपको डोमेन के बारे में इंफॉर्मेशन वगैरह मिल जाता है। Domain name registration data lookup. अगर मैं अपने वेबसाइट को यहाँ से मैं सर्च करता हूँ, इसके डोमेन नेम को, इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ, इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ और मैं अगर लुकअप करता हूँ तो आपको पता चल जाएगा कि मैंने वेबसाइट कब बनाई थी, कब डोमेन मैंने ख़रीदा था। तो यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से जो रजिस्ट्रेशन एक्सपायरी है और क्रिएटेड यहाँ से देख सकते हो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च 2021 और आज है सेकेंड ऑफ मई। तो लगभग एक महीना हुआ, समझ जाओ कि लास्ट मार्च में मैंने ख़रीदा था, पूरे अप्रैल में मैंने मेहनत किया, जो भी आर्टिकल्स वगैरह लिखने थे सब कुछ मैंने लिखा और एक महीने में, सिर्फ एक महीना लगा मुझे इस वेबसाइट को मोनेटाइज कराने में और यहाँ पे ऐड वगैरह शो होने लगा, आप देख सकते हो। और यहाँ पे ये वेबसाइट बहुत ही अच्छी चल रही है और मैं और मेरा दोस्त, मैं उसे बताता रहता हूँ कैसे आर्टिकल लिखना है और वो लिख रहा है, उससे पहले कुछ नहीं पता था और थोड़ा सा मैंने गाइड किया, वो यूट्यूब से थोड़ा बहुत हेल्प ले लेता है और बहुत ही आराम से इस वेबसाइट को ऑपरेट कर रहा है। और देख सकते हो यहाँ पे जो भी ऐड वगैरह हैं बहुत अच्छे से शो हो रहे हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे भी एड शो हो रहा है, यहाँ पे एड शो हो रहा है, यहाँ पे एड शो हो रहा है, नीचे भी एड शो हो रहा है, तो बहुत ही अच्छी अर्निंग इससे हो जाती है। तो ऐसे आप भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप देख सकते हो सिर्फ एक महीने में मैंने चैनल को मोनेटाइज करा दिया, सॉरी ब्लॉगर वेबसाइट को। तो सिंपल आपको करना क्या है, ब्लॉगर सर्च करो। अगर आप ब्लॉगर सर्च करते हो तो W W W dot blogger dot com आता है। मैं आपको कस्टम डोमेन नेम होस्टिंग लेने का कुछ मैं आपको बता नहीं रहा हूँ, वो सब करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो कस्टम डोमेन नेम नहीं लिया है इस स्टूडेंट ने, तो भी इसकी वेबसाइट पे ऐड वगैरह शो हो रहे हैं। तो आप पैसे बिना मतलब का इन्वेस्ट क्यों करोगे? और आप सिंपल यहाँ से अपना एक ब्लॉगिंग वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो। उसके लिए सिंपल आपके पास गूगल का जीमेल होना चाहिए और सिंपल आप अपनी वेबसाइट क्रिएट कर लोगे। कैसे क्रिएट करना है इन डेप्थ मैं आप लोग को नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे ट्यूटोरियल्स आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पे और आप सर्च करके बहुत ही ज़्यादा कुछ मेरे से भी ज़्यादा आप सीख सकते हो, क्योंकि मुझे भी ज़्यादा उतना नहीं पता है। मैं जितना यूज़ में होता है, जितना मेरे को ज़रूरत होती है उतना ही मैं सीखता हूँ।
तो आई होप आपको सारा कुछ समझ में आ गया हो कैसे स्टूडेंट्स पैसे कमा रहे हैं बहुत ही आसानी से और आप भी कैसे कमा सकते हो सबकी तरह। तो यार ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर इससे रिलेटेड कोई डाउट है या फिर कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हो आप मेरे से तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, आप मुझे मेल कर सकते हो, टेलीग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो, हर जगह अवेलेबल हूँ। और एक बहुत ही जेन्युइन सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर से फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ पे जो भी क्वेरीज आते हैं, जो भी क्वेश्चंस आते हैं, उनके मैं इंस्टेंट रिप्लाई कर देता हूँ। तो मैंने हैंडलर, अ, क-, अ, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप चेक कर सकते हो और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning. Thank you.